ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगे हो सीने में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Akash academy point में। तो प्यारे साथियों, मैं लेकर आया हूँ नवोदय विद्यालय Class11th प्रवेश परीक्षा जो कि 2024 में होने वाला है, जिसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो कि मैथमेटिक्स से हमारा होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों वायरल प्रश्न पत्र आपको दिखाने वाले हैं जो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेशन को आप लोग एंड तक देखने की कोशिश कीजिएगा और एक एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा VVI आप लोग क्या कर लीजिए, कॉपी पे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग चाहते हैं इसका pdf भी हम लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाए तो इसका pdf भी आप लोगों को पूर्णतः फ्री आप लोग को मिल जाएगा। इसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पर जुड़े रहें, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और आप लोग एग्जाम में ज़्यादा वक्त है नहीं, है ना, लगभग कुछ ही दिनों का वक्त है जो कि आप लोग को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके पढ़ना है, है ना। और मुझे ये भी पता है कि आप लोग का बोर्ड एग्जाम भी सामने है। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप jnv के स्टूडेंट्स हैं और तैयारी करना चाहते हैं इसके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक क्वेश्चन को बहुत ही बारीकी से और अच्छे तरीके से देखते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए, हमारे पास अगर आपका टारगेट है jnv 2024 को क्रैक करना तो इस सेशन को जरूर एंड तक देख लीजिएगा, क्योंकि सेशन काफ़ी जो है ना मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर एक एक क्वेश्चन आप लोग को अच्छे तरीके से बताया जाएगा। साथ साथ मैं बता दूं कि एक एक क्वेश्चन इंग्लिश हिंदी दोनों से आप लोग को देखने को मिल जाएगा और एक एक चीज़ का अच्छे तरीके से सोल्यूशन भी आप लोग को इसी चैनल पर मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, और आज को थोड़ा सा क्वेश्चन की संख्या थोड़ा सा कम है। ठीक है, और आगे आते आते अगर आप लोग कंटिन्यू आप लोग का सपोर्ट और प्यार इस प्रकार से अच्छे तरीके से मिलता है तो आप लोग को कंटिन्यू हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से डीपली क्लियर किया जाएगा। तो जरूर से जरूर कमेंट में बताइएगा आप लोगों को कौन सा सब्जेक्ट का और भी जो है ना वीडियो चाहिए, जरूर कमेंट में आप लोग कीजिएगा। ठीक है, और मैथमेटिक्स में आप लोगों को जो है ना अच्छा मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता, जैसे कि पता होगा जिसमें भी ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी अगर चाहिए तो सेशन को कंप्लीट देख लीजिए, जस्ट इसी टाइप से जो है ना क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल के लिए न्यू आए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि एक एक नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए देखिए हमने इसको मिटा दिया। चलिए आप शुरू करते हैं, यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझते हैं। ठीक है, क्या है कि यदि a plus B equal to ninety degree दिया हुआ है तो कॉस ए का वैल्यू क्या होगा। दोस्तों अगर आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है कोई दिक्कत नहीं, आप लोग देखिए यहाँ पर आप लोगों का यहाँ पर गिवन क्या क्या दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर गिवन डेटा हम लोग लिख लेंगे, यानी कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर दिया हुआ है a plus B equal to आपके पास कितना डिग्री दिया हुआ है, तो नाइन्टी डिग्री ये आपके पास जो है ना दिया हुआ है। बता क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है ना ये बताया जा रहा है कि ये आप लोगों का दिया हुआ है। ठीक है, आपको फाइंड करने के लिए अगर देखें तो आपको फाइंड करना है कॉस है। ठीक है, तो कॉस ए का वैल्यू जो है क्या होगा यही आप लोगों से फाइंड करने के लिए बोल रहा है। तो थोड़ा सा समझिए, गौर कीजिए, यहाँ पर देखिए जैसे कि पता होगा कि कॉस थीटा भी होता है, ठीक है, आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, यहाँ पर थीटा की जगह पर ए दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम ए को फाइंड करेंगे, यहाँ पर कॉस ए का वैल्यू रखेंगे तो आपका अपना आप आंसर आ जाएगा। तो ए कहाँ से मिलेगा, तो दोस्तों जो ये पहला चीज़ जो दिया हुआ है ना, इसी चीज़ से आप लोग को ये देखने को मिल जाएगा। देखिए इसको थोड़ा सा उधर अच्छे तरीके से सॉल्व करें, जैसे कि आप लोग को थोड़ा सा इधर बता रहे हैं उधर जानकारी, ध्यान सुनिएगा। जैसे मान लीजिए एक्स प्लस फाइव है और ये जो है ना सेवन की इक्वल है, तो आप इसे लिख सकते हो एक्स इक्वल टू जो है सेवन और ये देखो प्लस का पाँच इधर जा करके माइनस का पाँच बन जाता है। ठीक इसी प्रकार से इसी इक्वेशन में भी हम लोग क्या करेंगे, इसी प्रकार से कंसेप्ट लगाएंगे। तो ध्यान से बाबू आप लोग समझिए, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए हम लोग यहाँ से ए का वैल्यू निकालेंगे तो ए इक्वल हो जाएगा 90 डिग्री पहले से ही था, और मैं आपको बता दूं यहाँ पर देखो प्लस का बी है ना, ये जब इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, आपके पास नेगेटिव में आ जाएगा, तो माइनस का बी हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ए का वैल्यू आ चुका है। अब हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर कॉस जैसा था, कॉस को हमने कुछ भी नहीं किया और एक जगह पर हम लोग इस मान को बैठा देंगे, यानी कि यहाँ पर क्या करेंगे नब्बे और माइनस का बी है, ठीक है, इस प्रकार से हमने बैठा दिया। अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा और याद दिलाता हूँ, आप लोग थोड़ा सा याद करने की कोशिश कीजिएगा कि कॉस 90 माइनस जो थीटा आप लोग एक फॉर्मूला पढ़े होंगे 90 माइनस में थीटा, तो ये किसके इक्वल होता है आप लोग बताइए। कॉस 90 माइनस जो थीटा होता है दोस्तों, है ना, ये किसके इक्वल होता है आप लोग खुद बताने का कोशिश करें, ठीक है, खुद बताने का कोशिश करें। तो आपको पता होगा कॉस 90 माइनस थीटा दोस्तों ये साइन थीटा के इक्वल होता है। तो मैंने साइन एज it is लिख दिया और 90 माइनस थीटा आपके पास ये बी है, तो यहाँ पर साइन बी बैठा देंगे तो ये आपके पास साइन थीटा बनकर रेडी हो गया। यानी कि इसी फॉर्मूला को आप कॉस 90 माइनस थीटा याद कर सकते हैं। तो कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, और ये आपके पास थीटा की जगह पर बी है तो यहाँ पर बी आ गया। यानी कि साइन बी देखिए किस ऑप्शन पे दिए गए हैं, तो दोस्तों आप लोगों को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि ऑप्शन नंबर सी पे जो है ना साइन बी दिखाया गया है, तो यही आपके पास क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों क्या मैथ के एक क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे हैं, जरूर कमेंट करके जरूर हमको फीडबैक दीजिएगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप लोग हमको जरूर बताइएगा, हाँ सर समझ में आ रहा है, और भी क्वेश्चंस बताइए तो ताकि मैं आप लोगों को और भी क्वेश्चन दे सकूँ। जरूर कमेंट कीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो आप लोगों को मिलता रहे, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन आपके पास क्या पूछा गया यहाँ पर, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा लैंग्वेज लिखा है क्या है कि यदि यहाँ पर थ्री थीटा, ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर थ्री थीटा बराबर नाइन्टी है, यहाँ पर थीटा को कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर थ्री थीटा बराबर क्या दिया हुआ है, तो थ्री थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री ये आप लोगों का वही उसी टाइप का क्वेश्चन है, जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाया उसी टाइप का क्वेश्चन है, ये आपके पास दिया हुआ है। यहाँ पर कॉस थीटा फाइंड करना है, यहाँ पर आप लोगों को फाइंड क्या करना है, तो कॉस थीटा आपको क्या करना है, फाइंड करना है, ये आपको ज्ञात करना है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए, यहाँ से आप लोग थीटा निकाल लीजिए, यहाँ से जैसे थीटा निकाल लीजिएगा तो क्या होगा, 90 ऊपर में आ जाएगा और ये गुना में था, तीन गुना में था, ये भागा में आ जाएगा, है ना। तो ये नीचे थ्री आ गया तो यहाँ पर कट दो, ठीक है, तीन तीन नौ, तो ये तीस डिग्री निकल कर आ गया, यानी कि थीटा बराबर कितना आ गया, तो तीस डिग्री आपके सामने जो है ना प्रस्तुत है, ठीक है।
है ना, ये आ गया। आप देखिए यहाँ पर कॉस एज it is है और कॉस थीटा की जगह पर हम क्या कर देंगे, 30 डिग्री इस प्रकार से बैठा दिए। आप बताइए कि कॉस 30 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, है ना। अगर आप लोगों को मैंने ट्रिगोनोमेट्री पढ़ा है, आप लोग नहीं देखे हैं तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ से जो है ना ट्रिगोनोमेट्री के कंप्लीट कंसेप्ट को देख सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ट्रिगोनोमेट्री का कंप्लीट कंसेप्ट कंप्लीट डिटेल, ठीक है। फिर भी यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, अगर आप लोग साइन का याद करेंगे तो कॉस का इजीली याद हो जाएगा। कैसे सर, थोड़ा सा बता दीजिए हम लोगों को, है ना। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा सजेस्ट कर रहा हूँ। देखिए इस प्रकार से साइन होता है, यहाँ पर जीरो डिग्री होता है, फिर थर्टी डिग्री होता है, फिर आपके पास फोर्टी फाइव, फिर किस क्या होता है सिक्सटी डिग्री होता है, फिर नाइन्टी डिग्री होता है, है ना, नाइन्टी डिग्री होता है ना, कुछ इस प्रकार से है ना, इस प्रकार से हम लिख देते हैं, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर लिखेंगे तो जीरो डिग्री एक हो जाएगा, है ना, साइन जीरो, सॉरी सॉरी माफ़ कीजिए, साइन जीरो जीरो हो जाएगा, थर्टी डिग्री हाफ हो जाएगा, पैंतालीस डिग्री वन अपॉन रूट टू हो जाएगा, और ये रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री में एक होता है। आप देखिए इसे, इसको उलट के लिखने के लिए मैं, मैंने बोला था। आप देखिए यहाँ पर देखेंगे तो इसको पहले लिखना है कॉस, अगर कॉस की लिख रहे हैं, ठीक है, कॉस लिख रहे हैं तो एक को पहले लिखिए, यानी कि जीरो डिग्री पे आपका एक आ जाएगा, फिर थर्टी डिग्री पे सिक्सटी डिग्री का मान आ जाता है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है दोस्तों, ये मैंने ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ा रखा है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग डीपली और आ, इसको आंसर को करते हैं, ठीक है। तो ध्यान सुनेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, रूट थ्री अपॉन में टू हो जाएगा। तो ये देख लीजिए किस ऑप्शन पे दिए गए उसी ऑप्शन को आप लोग टिक कर दीजिए। तो ऑप्शन नंबर बी आपके पास बिल्कुल करेक्ट एंड सटीक उत्तर हो जाएगा, जैसा कि मैंने फुल कंसेप्ट के साथ आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन एक फॉर्मूला, एक सूत्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, एक सूत्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। यहाँ पर एक सूत्र से रिलेटेड, एक फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, क्या है कि one plus tan square theta, one plus tan square theta, ठीक है, यहाँ पर थीटा होगा या फिर ये भी देख सकते हो, यहाँ पर थीटा लिख दीजिए, ठीक है। One plus tan square theta equal to क्या होगा, ये आप लोगों से पूछ रहा है। तो आप लोग असली फॉर्मूला तो पढ़े ही होंगे, आप लोग इजीली पढ़े होंगे, है ना, कि one plus tan square theta क्या होता है, मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया था। तो ये जो है ना किसके इक्वल इक्वल आ जाता है, तो ये सेक स्क्वायर थीटा के इक्वल आ जाता है, जैसे कि पता होगा ना, आप लोग पढ़े होंगे। तो ऑप्शन नंबर आप लोग का यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। थीटा यही यहाँ पर छूट छूट गया है सभी में, तो सभी में किस प्रकार से थीटा आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन अगर लिख रहे हैं तो फिलहाल आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो गया, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया आप लोगों से, यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया कि वन अपॉन में आ, क्या है यहाँ पर वन अपॉन में रूट थ्री, ठीक है, ये किसका वैल्यू है, किसका मान है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको देखने का प्रयास करते हैं, वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, इस प्रकार से ऑप्शन देखिए यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि आप लोगों का क्वेश्चन जो दिया गया था, क्वेश्चन में दिया गया था कि वन अपॉन में रूट थ्री ये किस, ये चार को ऑप्शन के अकॉर्डिंग किसका जो है ना वैल्यू होता है, किसका मान होता है, इस चार को ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको बताना है। तो दोस्तों साइन पाई बाई थ्री तो होगा नहीं, आप लोगों का ये भी होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, तो option number B right answer होगा। कैसे सर, तो मैं आपको बता दूं, देखिए पाई का मान जो होता है 180 डिग्री होता है, इस चीज़ को जान लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसलिए हुआ कि मैंने क्या बताया कि टेन पाई बाई सिक्स यानी कि यहाँ पर करेंगे 180 और इसको बटे में अगर छः लगा दें तो आपके पास देखो किन-, कितना आता है तीन सौ अठारह यानी कि तीस डिग्री। तो आपको बता दें कि आपके पास टेन तीस डिग्री का जो वैल्यू होता है वन अपॉन रूट थ्री होता है। अगर याद नहीं कर पा रहे तो आपको याद दिलाने का कोशिश करते हैं। जैसे मैंने इसका ट्रिक भी बता रखा था उस डिटेल वाले वीडियो में, है ना। साइन का याद करेंगे, कॉस का याद करेंगे तो आप लोगों का इसका ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। जैसे इसमें जीरो डिग्री एक होता है, तीस डिग्री क्या होता है वन अपॉन में रूट, सॉरी वन अपॉन में टू होता है, माफ कीजिएगा मुंह से निकल गया, ठीक है। उसके बाद आ, कितना आता है पैंतालीस डिग्री यानी कि forty five degree one upon root two होता है। अगर हम सिक्सटी डिग्री की बात करें तो रूट थ्री बाई टू होता है। अगर नाइन्टी डिग्री की बात करें तो ये एक होता है। तो इसको हम पहले यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर एक हो गया, फिर सिक्सटी डिग्री को यहाँ पर लिखो तो यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, फिर इसको यहाँ पर एज इट इज लिख दो वन अपॉन में रूट टू, है ना। फिर इसको लिखना है वन अप, सॉरी यहाँ पर अच्छे तरीके से लिख देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर वन अपॉन में टू आ जाएगा, फिर यहाँ पर कितना आ जाएगा भाई, एक मिनट जी, मैंने यहाँ पर गलत लिखा था, ठीक है। यहाँ पर मैंने आप लोगों ने शायद जिन्होंने भी पकड़ा होगा पकड़ा होगा भाई, साइन जीरो जीरो होता है, ठीक है, माफ़ कीजिएगा, है ना, बार बार गलती हो ही जाता है, ठीक है। चलो कोई नहीं, चलो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये आपके पास जीरो हो जाएगा। क्लियर बात समझ में आ गया। आप देखिए जो टेन थीटा होता है ना सर, टेन थीटा जो होता है ये sine theta by cos theta, पहले कंसेप्ट को समझ लीजिए, थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है कभी कभार, सभी से होता है भाई, है ना। तो यहाँ पर cos sine theta by cos theta जो है ये, ये एक फॉर्मूला होता है, इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं कि टेन थीटा जो होता है वो sine theta by cos theta के इक्वल आ जाता है। अगर बारीकी से कंसेप्ट समझ में आ रहा है जरूर कमेंट करें और हमको जो है ना मोटिवेट करने का कोशिश करें ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलेगा। तो जैसे मैंने ऑप्शन नंबर बी को राइट बताया, यानी कि क्या हो गया यहाँ पर टेन पाई बाई सिक्स है ना। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि पाई का मान वन एट्टी डिग्री होता है और इसमें जैसे छः का भगा लगाओगे तो तीन छः अठारह तीस डिग्री आ जाएगा, ठीक है। तो तीस डिग्री यानी यहाँ पर क्या आ गया आप लोग को बात करें तो टेन पाई बाई सिक्स आया, यानी कि आप इसे ओवरऑल क्या बोल सकते हो, इसे आप लोग तीस डिग्री भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर तीस डिग्री पर आप लोग चलिए तीस डिग्री को देख लीजिए, है ना। ये आपके पास तीस डिग्री है, आप लोगों को दिख रहा होगा। मैं कलर को थोड़ा सा चेंज भी कर देता हूँ, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए कलर को थोड़ा सा चेंज करते हुए मैंने बताया, देखो sine theta by cos theta, तो साइन थीटा का मान क्या है वन बाई टू है। फिर आपके पास cos theta root three by two है, है ना। तो यहाँ पर रूट थ्री बाई टू हो गया, है ना। टू से टू कैंसिल हो गया तो आपके पास बचा क्या वन अपॉन रूट थ्री बचा, तो वन अपॉन रूट थ्री हुआ ना। बताओ यहाँ पर पूछा ही गया था, था वन अपॉन रूट थ्री किसका वैल्यू है, तो ये option number B correct answer हो जाएगा। आई होप कि आप लोग क्वेश्चंस जरूर बारीकी से समझ चुके होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। मैंने फुल डिटेल बताने का कोशिश किया। और इस चीज़ को याद रखिएगा कि साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होता है, इस चीज़ को आप लोग खोपड़े में बैठाइए, और नाइन्टी डिग्री का वैल्यू एक होता है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है और लाजवाब क्वेश्चन से क्या क्वेश्चन पूछा गया देख लीजिए।
क्या कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। यहाँ पर आप लोगों से इंग्लिश से भी देखिए वहीं पूछा गया कि एक सर्कल में जो है ना कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। क्लियर हुआ? तो चलिए इसको हम लोग यहाँ पर करने का प्रयास करते हैं। तो एक वृत्त इस प्रकार से हमने खींच दिया, तो एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा का मतलब, मतलब हो गया टच करके इस प्रकार से टच करके चला जाता है, ठीक है। तो वृत्त पर दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक मिनट जी, एक वृत्त पर दोस्तों इस प्रकार से आप अनंत जो है ना स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो, जहां मन चाहे आप तहां भी किस प्रकार से खींच सकते हो अनंत, ठीक है। अनंत आप लोग का खींचा जा सकता है। एक वृत्त पर स्पर्श रेखाएं की बात करें तो अनंत होगा, option number D. I hope कि क्वेश्चंस क्लियर हो गया होगा। चलिए अब अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और इसी में और एक कंसेप्ट मैं आपको दे देता हूं ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो, ध्यान सुनिएगा। ये आपके पास वृत्त है, इसमें अगर आपको इस प्रकार से जैसे स्पर्श करके चला गया तो इसको बोलते हैं स्पर्श रेखा। इसको क्या बोलेंगे? स्पर्श रेखा बोल देंगे, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे? स्पर्श रेखा के नाम से जानेंगे, स्पर्श रेखा, ठीक है। बात क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत, ठीक है। अगर इस प्रकार से ऐसे छेद छेद करके चला जाए वृत्त को तो इसको बोलेंगे छेदक रेखा, ठीक है। इसको बोलेंगे छेदक रेखा, ठीक है। बात को थोड़ा सा समझना होता है, ठीक है। तो आपको बारीकी से बताया जाएगा, अगर टेंशन मत लीजिए। अगर आप लोगों का सपोर्ट और प्यार जो है भरपूर मिलता है तो आपको अच्छे तरीके से बताया जाएगा, ठीक है। टेंशन आपको नहीं लेना है, ठीक है। तो ये हो गया छेदक रेखा, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब उसी प्रकार से देखो, उसी कंसेप्ट को दोहराते हुए क्वेश्चन पूछा गया, किसी कारण से मैंने सोचा कि पहले ही ना क्यों ना आपको कंसेप्ट बता दिया जाए। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को सोल्यूशन करने का प्रयास कीजिए। क्या है कि वृत्त पर दो बिंदु ए तथा बी है। सबसे पहले एक वृत्त ड्रॉ कीजिए, इस प्रकार से मैंने ड्रॉ किया। इसमें देखिए मैं कलर को थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर एक बिंदु मान लीजिए और यहाँ पर एक बिंदु, इसका नाम देते हैं ए, इसका नाम देते हैं बी। क्लियर? क्या बोल रहा है, इनसे होकर गुजरने वाला कोई पी क्यू आ जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि इसको गुजरते हुए कुछ इस प्रकार से जो है ना, एक मिनट जी, इसको इस प्रकार से काटते हुए कोई आपके पास पी क्यू रेखा, ये हमारा पी और ये हमारा क्यू, ठीक है। तो इसको, इसको कौन सी रेखा के नाम से जानेंगे, ये आप लोगों से पूछ रहे हैं। तो मैंने अभी बताया, देखो इस प्रकार से आर पार हो गया ना, तो आर पार को क्या बोलेंगे भाई, छेदक रेखा, है ना। तो option number A correct answer होगा। इंग्लिश वाले, मैं इंग्लिश से नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा मतलब वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, मैं दोनों लैंग्वेज से पढ़ूंगा। देखो वही चीज़ लिखा गया है कि इफ दिया sorry if there are two points, यहाँ पर टू पॉइंट्स दिया गया है किसका, तो ऑन सर्कल है ना, सर्कल दिया गया है। Then what is the line P Q passing through then, ठीक है। आप लोग का पासिंग थ्रू किस प्रकार से, मतलब वो जाएगा, मतलब, मतलब पी क्यू एस तो थ्रू, मतलब मेरा कहने का मतलब हो गया एक सर्कल है, एक बिंदु आपके पास ए था, एक बिंदु आपके पास बी था, तो इसमें इस प्रकार से छेद करके चला गया, देखो ना passing through, passing through them, ठीक है। तो यहाँ पी क्यू से चला गया, तो उस रेखा का नाम क्या होगा, तो उसका किस प्रकार से क्या लाइन बोलेंगे, तो उसको हम बोलेंगे भाई छेदक रेखा। क्लियर। चलो अगले क्वेश्चन, अगले कंसेप्ट, अगले चीज पर आते हैं, है ना। इसे इंग्लिश से भी आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन देखिए कि यदि द्विघात बहुपद इस प्रकार से दिया गया है, क्वाड्रिक इक्वेशन, सॉरी क्वाड्रिक यहाँ पर क्या होगा देख लीजिए, है ना, एक यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिया गया है, है ना। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछ रहे हैं, मतलब ये क्या है, द्विघात बहुपद है, ठीक है, इसी को याद रखिएगा, ठीक। चलो अब आप लोगों से बोल रहा है कि इसका जो शून्यांक है अल्फा प्लस बीटा, ये अल्फा है भाई, है ना, और ए प्लस बी नहीं, ये अल्फा प्लस बीटा होगा, ठीक है। मैं आपको लिख देता हूँ भाई, क्वेश्चंस को लिख देता हूँ, वैसे आप लोग को दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो ध्यान सुनिएगा, ये आपके पास द्विघात बहुपद है, ठीक है, है ना, द्विघात इक्वेशन नहीं, ध्यान सुनिएगा, ये द्विघात बहुपद है, ठीक है। इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, द्विघात बहुपद, है ना, जो कि आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस में फोर दिया गया है, इस प्रकार से मैंने लिख दिया, क्लियर। अब यहाँ पर ये, ये नहीं भाई, ये क्या है, तो ये अल्फा है और ये भी अल्फा है और ये आपके पास बीटा है, क्लियर, बात समझ में आ गया। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा निकालने के लिए आपको क्या करना होता है, इसका सूत्र होता है माइनस बी बाई ए, ठीक है। आप लोग पढ़े होंगे, नहीं पढ़े होंगे तो आप लोग जान लीजिए। और एक होता है अल्फा, मतलब जो गुणन होता है, ठीक है, अल्फा इंटू बीटा, तो इसका होता है सी बाई ए, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग याद कर सकते हो। फिलहाल यही चीज़ बोला है, अभी आप लोगों को निकालते हैं। सबसे पहले ए बी निकालना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं कंसेप्ट के लिए, जिसका साथ मतलब ये जो एक्स स्क्वायर है ना, इसका मतलब हो गया यहाँ से आपका ए निकल जाएगा, जो आपके पास एक्स होता है यहाँ से आपका बी निकल जाएगा, और कोई कांस्टेंट रहेगा वहाँ से आप लोग का सी निकल जाएगा, यानी कि यहाँ से आप लोग के पास निकलेगा क्या, यहाँ से ए निकलेगा, तो इसका गुणांक एक है तो ए का मान क्या हो गया, एक हो गया। यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से बी निकलेगा, है ना, यहाँ से तो आपके पास बी बराबर क्या आ गया, माइनस का एक आ गया, और ये आपके पास सी, सी के वैसे कोई जरूरत है नहीं, है ना, क्योंकि माइनस बी बाई ए बोला था, है ना, तो minus as it is, B का मान क्या है, तो बी माइनस एक है, ठीक है, यहाँ पर माइनस एक इस प्रकार से लगा दिया, है ना, माइनस एक इस प्रकार से मैंने लगा दिया, और बटे ए क्या है, ए भी आपके पास एक है, और लापरवाही करके इस माइनस को मत छोड़िएगा क्योंकि ऑलरेडी माइनस दिया गया है, फिर आपके पास एक आघात, सॉरी सॉरी एक आघात नहीं, ए पर माइनस है, ठीक है, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस वन बाई वन, इसको वन लिख सकते हो, है ना, तो ऑप्शन नंबर आपके पास सी करेक्ट आंसर हो गया। चलो जी, अब अगले क्वेश्चन, अगले सवाल को देखते हैं, बहुत ही बारीकी से समझेंगे, टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। देखिए क्या है कि यदि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से क्या है कि यदि टू के माइनस वन और के समीकरण, ठीक है, इसका जो है हल है, ठीक है, इसका क्या है हल है, तो के का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। सबसे पहले समीकरण तो लिखिए, है ना, इसका इसका सॉल्यूशन हम बना रहे हैं, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। इसका pdf आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए दोस्तों, टेन एक्स है और फिर नाइन वाई है और इक्वल टू बारह है, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग के पास दिया गया है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो। और इसका हल क्या बोल रहा है, तो इसका अगर हल की बात करें तो टू के माइनस वन फिर कॉमा में के दिया गया है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, ये जो पहला चीज़ रहता है, पहला जो चीज़ रहता है ये एक्स होता है, है ना, ये क्या होता है, एक्स होता है। और ये जो आपके पास दूसरा चीज़ आप लोगों को देखने को मिल रहा है ये वाई होता है, ठीक है। अब इसी वैल्यू को, इसी चीज़ को आपको क्या करना है, इसी चीज़ को इसके अंदर क्या करना है, पुट करना है, पुट करना है, बस बात खत्म, है ना। तो देखिए आप क्या करेंगे, आप देखिए ध्यान से, तो यहाँ पर टेन हो गया, एक्स का वैल्यू क्या है, एक्स का कंप्लीट ये हो जाएगा टू के माइनस वन, तो ये क्या हो गया टू के माइनस वन इस प्रकार से किए, है ना। फिर माइनस का नौ हुआ और वाई का मान देखो के है तो के दिया और इक्वल टू किसके इक्वल, बारह के इक्वल कर दिया। आप देखो गुना करो इसके साथ, इसका एक बार गुना फिर इसका एक बार गुना हो जाएगा, तो यहाँ पर दस दूनी बीस हो गया, बीस के हो गया, फिर माइनस का दस हुआ, फिर यहाँ पर नौ के हो गया इक्वल टू क्या हो गया, बारह हो गया, है ना। बीस से नौ घटाओगे ग्यारह के आ जाएगा, है ना, क्योंकि इधर देखो पॉजिटिव है और इधर देखो नेगेटिव है, घट जाएगा, है ना। तो और ये प्लस का साइन बढ़ा इसलिए प्लस हो जाएगा, क्लियर। और माइनस का दस दोस्तों बराबर के उस साइड जाता है तो पॉजिटिव बन जाता है, है ना। तो यहाँ पर बारह और प्लस में ग्यारह करोगे तो किसके इक्वल आ जाएगा, तो देखो दस और दस बीस होता है और यहाँ पर कितना हो जाएगा आपके पास बाईस हो जाता है, ठीक है। देखोगे आप लोग, सॉरी ग्यारह नहीं ये दस है, वहीं तो हम समझ में नहीं आ रहा था, है ना। ये दोस्तों देखिए बाईस हो जाता है, क्लियर, क्योंकि देखो दस और दस बीस और इधर दो, है ना, वही जो हम इसको ग्यारह कर दिए थे, ठीक है, माफ़ कीजिएगा। चलिए अब के का वैल्यू जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, बाईस और इधर बाईस हो गया और बट्टे में ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह दूनी बाईस, तो के का वैल्यू क्या आ गया, दो आ गया। ऑप्शन ढूंढिए, option number B, option number B हमारे पास करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपके पास करेक्ट आंसर हो गया। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। देखिए हमने कंप्लीट कोशिश किया मैथ को आप लोगों की खोपड़ी में उतारने का, तो इसका option number B right answer हो गया, ठीक है। तो मैथ अगर मुझसे पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। हाँ सर मैथ समझाइए, ऐसे ही समझाइए, ठीक है। और भी बहुत क्वेश्चंस बाकी है दोस्तों, अगर आप लोग का चाहत देखने को मिलेगा, है ना, अगले सेशन में मैं पी वाई क्यू का सॉल्यूशन कराऊंगा। जैसे आज मैंने थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट क्लियर किया, अगला सेशन में अगर चाहोगे तो मैं और एक, अ, थोड़ा सा एडवांस लेवल का और एक मैथ का सेशन रखूंगा, जो कि हमारा पार्ट टू होने वाला है। अगर ये पार्ट टू दोस्तों आपकी डिमांड पर आएगा, ठीक है, तो सबसे पहले पार्ट टू आने के बाद ही हम लोग इसको कवर अप करेंगे पी वाई क्यूज़ को, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग, अपने चीज़ के अकॉर्डिंग पार्ट टू का नीचे कमेंट में फीडबैक जरूर दीजिएगा, जितना जल्दी हो सके कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका कमेंट से ही मुझे जो है ना आपका जितना भी चीज़ें हैं, जितना भी नॉलेज है, जितना भी चीज़ें अगर आपको पसंद आता है कमेंट कीजिएगा, और आपके कमेंट से हमें ऊर्जा मिलती है आपको जो है ना कुछ सिखाने के लिए, है ना। तो आपको, आप लोग हमें एनर्जी दीजिएगा, तो कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा कि जो आज का मैथ का सेशन था आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। तो आज की सेशन के साथ हम विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, जारी रखें। जय हिंद।